हेलो फ्रेंड्स मैं फार्मासिस फ्रांजली साथ पूते ओनलाइन फार्मसी इस मेडिसिन चैनल पर आप सभी का स्वाकत करती हूँ आज बात करेंगे बैंडी प्लस टाबलेट के बायर में जिसमी कि आपको अवर्माक्टिन और अल्बेंडाजल यह दो ड्रॉक एक साथ कॉंबिनेशन में देखने को मलेगे जनका उपयोग मुख्य रूप से पेट में आतों में होने वाले खीडों को मारने के लिए वर्म इंफेक्शन को ट्रेट करने के लिए इसका उपयोग किया जाता है आगे हम इस वीडियो में इस टाबलेट के बारे में पूरी विस्टार में चान कर लेंगे कि मतलब इस tablet को कब कैसे और कितने मात्रा में लिया जाता है यानि कि इसके uses क्या है, dosage क्या है, side effect, precaution इन सभी के बारे में पूरी विस्तार में जान कर लेंगे लेकिन उससे पहले दोस्तों नीचे का जो rate बाल सब्सक्राइब प्रिटन दिखाई दे रहे उसे जरू प्रिस की जगा, इससे क्या होगा हमारी चैनल पर आगे medicines related जितने भी वीडियोज अप्लोड होगे वो सबसे पहले आपको देखने को में लगे और वो भी बिल्कुल फ्री में तो चलिए सबसे पहले हम जानते हैं कि इस bandi plus tablet में कौन से drug को कितनी मात्रा में आड़ किया जाता है तो दोस्तों इस tablet में आपको ivermectin 6 mg की strength में देखने को मिलता है और albendazole 400 mg की strength में देखने को मिलता है तो दोस्तों यह जो दोनों दवाईया है यह एंथलमेंटिक क्लास से बिलॉंग करने वाली दवा है जो parasitic यह वर्म infection को treat करने का काम करते है वर्म को परजवी को kill करने का काम यह दवा करती है तो चलिए इस दवा के उपयों के बारे में जानते है तो दोस्तों इस दवा को जादा तर पेट में होने वाले कीड़े parasitic infection में इसका इस्तेमाल किया जाता है दोस्तों परजवी तथा वर्म infection को ठीक करने का काम यह दवा करती है जिसमें roundworm infection जो की small intestine में देखे जाते है और यह infection होने के बाद कुछ लक्षन देखने को मिलते है जैसे कि वेक्तिको नौजिया omitting यानि की ultimately होना intestine में दर्ध होना उसके बाद stool के साथ कुछ वर्म आना पच्छन के समस्या मतलब खाया हुआ खाना ठीक से न पच्छना यह कुछ समस्या राउंड वर्म infection में देखने को मिलते है तो ऐसे डाइम पर डॉक्षर द्वारा इस दवा को प्रिस्क्राइब किया जाता है साथी hook warm thread warm whip warm इन जैसे parasite infection में भी इस दवा को दिया जाता है इसके अलबा philarion infection में भी इस दवा को दिया जाता है जितसे कि philariases या फिर वक्ति रोक के नाम से भी जाना जाता है दोस्तों इसमें क्या होता है व्यक्ति के पाव के जरिए parasite परजवी इंटर करता है जिसके कारण lymph में surgeon आ जाती है जिसके वज़े से पाव भी बहुत बड़ा हो जाता है तो इस बीमारी में भी इस tablet को दिया जाता है साथ ही परजवी के कारण होने वाले scabies और head lies में भी इस दवा को दिया जाता है जिसमें व्यक्ति के skin पर छोटे-छोटे किड़े हो जाता है जिसके गारण व्यक्ति के skin पर छोटे-छोटे दाने होना बार-बार खुजली होना रेडने साना ये कुछ लक्षन दिखाई देते हैं और साथ ही सीर में होने वाले जियों से चुटकारा पाने के लिए लिखों से चुटकारा पाने के लिए भी इस टाबलेट को दिया जाता है तो दोस्तों ये थी इस दवा के उपयोग के बारे में जान करें अब बात करते हैं इस दवा के डोसेश के बारे में तो दोस्तों इस दवा को बच्छों में टाबलेट ली जाती है और इस दवा को ज्यादा तर रात के टाइम सोने से पहले लिने के सला दी जाती है और दोस्तों यह जो दवा है यह चुएबल टाबलेट होती है इसे आपको डिरेक्ली यानि की पानी के साथ निगलना नहीं है आप इस टाबलेट को चबा कर ले क्योंक पर नजर नहीं आते लेकिन फिर भी कुछ लोगों में पेट में दर्ध हो सकता है पेट में ग्यास बन सकती है उसके बाद constipation, gastric irritation, dust लगना, सीर में थोड़ा सा दर्ध होना या कुछ सैटिफिक देखने को मिल सकते है और यदि आपको इन में से या फिर कोई और भी सैटिफिक देखने को मिल रहे है तो आप दवा को लेना बंद करें और अपने डोक्टर की सला अवश्य ले और दोस्तों यदि इस दवा को लेना चाहता है तो वो पहले अपने डोक्टर की सला ले उसके बाद ही इस दवा का सेवन करें तो चली दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना है I hope you liked this video if so then don't forget to like, share, comments and of course subscribe over YouTube channel online pharmacy for medicine and health related videos thank you thank you for watching